नमस्काल, आधर नियप्रदान मंत्री महोडे, मेरा नाम तेज सुझे है, मैं नौभी कक्षा में केंद्रे विद्याले कंजी कोड एरनाकुलम संभाक अचात्र हूँ, मेरा प्रशन यह है, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में से कौन सा वर्क जरूरी है, क्या अच्छी परि बचपन में एक कथा पढ़ी होगी, सबने जुरूर पढ़ी होगी, और इससे आप अंदार लगा सकते हैं, कि स्मार्ट वर्क या होता है, हार्ड वर क्या होता है, हम बचपन में थे तो कथा सुना पढ़ाते थे, एक गड़े में पानी था, पानी जरा गहरा था, और एक कववा पानी पीना चाहता था लेकिन अंदर वो बहुच नहीं पाता था तो इस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले और दिरे-दिरे पानी उपर आया और फिर उसने आराम से पानी पीया कि सुना है लिए कथा अब इसको आप क्या कहेंगे हाड़ वर कहेंगे कि स्मार्ट वर कहेंगे और देखिए यह जब कथा लिखी गई रहा है तब स्ट्रॉण नहीं था वरना एक कववा बाजार पे जाके स्ट्रॉले के आता देखिए कुछ लोग होते हैं जो हाड़ वर्क ही करते रहते हैं कुछ लोग होते हैं जिनके जिवेन में हाड़ वर्क का नामों निशान नहीं होता है कुछ लोग होते हैं जो हाड़ ली स्मार्ट वर्क करते हैं और कुछ लोग होते हैं जो स्मार्ट ली हाड़ वर्क करते हैं और इसलिए कोवा भी हमें सिखा रहा है कि स्मार्टली हाड़ वर्क कैसे करना और इसलिए हमें हर काम को पहले काम को बारी कैसी समझी है कुछ लोग होगे आपने देखा होगा कि चीजों को समझने के बजाए सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं देर सारी महनत करें पढ़ना मिलता ही नहीं है मुझे आध है मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था तो मुझे काफी इंटियर में जाना था तो किसी ने हमें कुछ जमाने की जो पुरानी जीप होती थी उसने विवस्था कि आप उसको लेकर जाईए अब सुबह हम कोई साड़े पाज बेने कल्यमा ले थे लेकिन हमारी जीप चली नहीं रही थी हम अब देर सारी कोशिश से किए धक्ये मारे यह क्या दुनिया भर का हाड़ वर्क किया हमारी जीप नहीं चली साथ साथ बज़ गये तो यह मेकनिक को बलाया अब मेकनिक ने मुश्किल से दो मिनिट लगाया होगा और दो मिनिट में उसने छीख कर दिया और फिर वो कहे सब 200 रुपे देने पड़ेंगे मैं यार दो मिनिट का 200 रुपिया गुले साभे दो मिनिट का 200 रुपिया नहीं है यह 50 साल के अनुभव का 200 रुपिया अब हम हाड़वर कर रहे जिब नहीं चल रही थी उसने स्मार्टली थोड़े से बोल्टाइट करने थे हाड़ली उसको दो मिरिट लगा हो गड़ी चल गई कहने का ताथ पर ये हैं कि हर चीज बड़ी महनद मद्दूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं नहीं जो खेल कुद की दुनिया के लोग होते हैं उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है उस खेल में उसको किस मसल्स की ज़रुवत होती है जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे विकेट की पर होगा तो विकेट की पर को ऐसे ही जुक करके गंतों तक खड़े रहना होता है अब हमें क्लास में कुछ गलत किया और टीचर कान पकड़के नीचे बिठा देते हैं ऐसे हाथ पैर में अंद्र डालके तो कितना दर्द होता है होता है एक तो साइकोलोजिकल भी होता है फिजिकल भी होता है कि पैर ऐसे करके कान पकड़के बैठना होता है तकलिफ होती है न, लेकिन ही जो बिंगेट की पर होता है मैं उसकी ट्रेनिगों का हिस्फा होता है उसको गंतों तक ऐसे कड़ा लगते हैं कौने ताकि दीर दीर उसके वह मुस्छल मजबूत हो जाएं ताकि वह बिंगेट की आओप कर करें अच्छा काम करें बॉलर होता है तो उसको उस विधागी जरूरत नहीं है उसको दूसरी विधागी जरूरत है तो उसको वो करवाते हैं और इसलिए हमें भी जिस चीज पे ज़रूरत है वहीं फोकस करना चाहिए जो हमारे लिए उप्योगी है लेकिन अगर मुझे एचिव करना है तो उन स्पैसिपिक एरियाज को मुझे एड्रेस करना होगा और ये जिसको समझ होती है वो परिणाम भी देता है अगर बॉलर है और उसके ये मसल्स ठीक नहीं है तो कहां बॉलिंग कर पाएगा कितनी ओवर कर पाएगा जो लोग बेट लिप्टिंग करते हैं उनके अलग प्रकार के मसल्स को मजबूत करना होता है हाड़ वर तो वो भी करते हैं लेकिन वो स्मार्टली हाड़ वर करते हैं और स्मार्टली हाड़ वर करते हैं तब जाकर क्या प्रणा लिए बहुत बहुत धन्यवाद